नमस्कार, आप सभी का AGAINSTcorruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत सूचना आयोग में यदि द्वितीय अपील की सुनवाई नहीं हो पा रही है, ज़्यादा विलंब हो रहा है, वर्षों लग जा रहा है, तो आप सूचना आयोग में भी rti लगाकर अपने अपीलवाद की सुनवाई शीघ्र कैसे करवा सकते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और जो इस वीडियो को देख रहे हैं वो बिना स्किप किए हुए अवश्य देखेंगे, जिससे ठीक से पूरी जानकारी आपको शीघ्र मिल सके तथा इसका लाभ आप अवश्य उठा सकें। और एक लाइक अवश्य कर देंगे तथा इसे अधिक से अधिक शेयर करेंगे, जिससे हम आवेदक rti कार्यकर्ता को इसकी जानकारी आसानी से हो सके और वे अपने सूचना आयोग में लंबित सुनवाई को शीघ्र करवा सकें। तो चलिए हम लोग जानेंगे सूचना आयोग में rti हम लोग किस प्रकार लगाएंगे। हम लोग राज्य सूचना आयोग में rti लगाने की बात यहाँ कर रहे हैं। आप लोग देखें, जिन्हें प्रपत्र क का फॉर्म होगा वे अवश्य फॉर्म में भरेंगे तथा जिन्हें फॉर्म ना उपलब्ध हो वे इसी तरह सादे कागज़ पर भी अपना एक आवेदन लिखकर एक rti लगा सकते हैं या टाइप करा लेंगे। तो चलिए हम लोग देखें सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत आवेदन प्रपत्र क। प्रपत्र क के ही माध्यम से हम लोग आवेदन पत्र करते हैं, इसलिए यहाँ प्रपत्र को अवश्य लिख देंगे। आगे लिखेंगे, सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी या जन सूचना पदाधिकारी, राज्य सूचना आयोग का कार्यालय, सूचना भवन, बेली रोड, पटना। मैं बिहार राज्य से संबंधित हूँ, इसलिए यहाँ अपने राज्य सूचना आयोग कार्यालय का मैंने पता दिया है। इसलिए आप लोग भी अपने अपने राज्य के राज्य सूचना आयोग का यहाँ पता अवश्य लिखेंगे। विषय rti एक्ट 2005 के तहत सूचना उपलब्ध कराने के संबंध में पहले में अपना नाम लिखेंगे, जो भी आवेदक हो वो अपना नाम लिखेंगे, अपने पिता का नाम लिखेंगे और पूरा पता अवश्य लिखेंगे, जिसमें पिन कोड अवश्य संलग्न कर देंगे।
तीसरा है, मुझे निम्नलिखित सूचनाएँ शीघ्र प्रदान करने की कृपा करें। जिस वो भी सूचना हम लोगों को चाहिए राज्य सूचना आयोग से, उसके बारे में अब हम लोग सूचना मांगेंगे। एक नंबर से, मैंने दिनांक इतना को प्रपत्र या पत्र के माध्यम से, रजिस्टर डाक के माध्यम से या आयोग में जमा कर जिस भी माध्यम से आपने सूचना आयोग में द्वितीय अपील दायर किया हो उसके बारे में यहाँ लिखेंगे, जिस दिन आपने द्वितीय अपील दायर किया हो। इस संबंध में मैं जानकारी चाहता हूँ कि मेरे आवेदन पर अब तक कार्रवाई की जाएगी। जो आवेदन हम लोग द्वितीय अपील के लिए सूचना आयोग में देंगे तो उसमें लिखेंगे कब तक की जाएगी उस पर सुनवाई या कार्रवाई। दूसरा, मुझे वांछित सूचनाएँ की अति आवश्यकता है, इस कारण शीघ्र सुनवाई कर वांछित सूचना शीघ्र दिलाने की कृपा की जाए। जो भी सूचनाएँ मैंने पीआईओ द्वारा मांगी थी उन्होंने मुझे ससमय नहीं दी, इस कारण मैंने द्वितीय अपील दायर किया है। इसलिए हम लोगों को द्वितीय अपील राज्य सूचना आयोग में की जाती है, इसलिए राज्य सूचना आयोग में शीघ्र सुनवाई कर वांछित सूचना दिलाने की एक प्रार्थना करेंगे। तीसरा है, चूँकि सूचना प्रदान करने में पहले ही डैश जितने भी वर्ष या जितने ही महीनों का विलंब हो चुका है, चूँकि आपने सूचना जिस भी दिनांक को मांगा था उसके बाद आपने प्रथम अपील की, उसके बाद द्वितीय अपील की, तो द्वितीय अपील जितना विलंब हो रहा है उस हिसाब से यहाँ डेट के हिसाब से आप अपना यहाँ जितने भी वर्ष होंगे, एक वर्ष, दो वर्ष, जितने भी वर्ष विलंब हुआ वो देंगे, या जितने भी महीना आप लोगों को सूचना उपलब्ध कराने में विलंब हुआ है उसकी यहाँ जानकारी देंगे। का विलंब हो चुका है, इस कारण दोषी पर सूचना सुनवाई करते हुए शीघ्र कार्रवाई करने की कृपा की जाए। जो भी सूचना देने में विलंब पीआईओ द्वारा किया गया है जानबूझकर, उस पर सुनवाई करते हुए शीघ्र कार्रवाई करने की प्रार्थना भी करेंगे। चौथा, यदि आपका सूचना जीवन और स्वतंत्रता से संबंधित हो तो आप लोगों को द्वितीय अपील में भी अवश्य rti लगाकर अपनी सुनवाई शीघ्र करवाना चाहिए, क्योंकि जीवन और स्वतंत्रता से संबंधित सूचनाएँ मात्र 48 घंटे में देने का प्रावधान है rti एक्ट 2005 के तहत। यदि लोक सूचना पदाधिकारी नहीं देते हैं तो आप अपील करते हैं और अपील में भी यदि विलंब होता है तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ता है। इसलिए यदि किसी आवेदक या rti कार्यकर्ता को जीवन और स्वतंत्रता से संबंधित सूचनाएं के लिए द्वितीय अपील किया हो तो वो अवश्य द्वितीय अपील पर भी सूचना आयोग में rti लगाकर अपना सुनवाई शीघ्र अवश्य करा सकते हैं। तो चलिए देखें, चौथा पॉइंट में है, जीवन व स्वतंत्रता से संबंधित होने के कारण मुझे शीघ्र सूचनाएं प्रदान करवाते हुए दोषी पर सूचना अधिकार अधिनियम की धारा बीस एक व बीस दो के तहत कार्रवाई करते हुए न्याय दिलाने की कृपा की जाए। जो भी प्रार्थना है हम लोग इस तरह पॉइंट टू पॉइंट लिखेंगे। आप एक दो पॉइंट और अधिक लिख सकते हैं, जो भी आपको परेशानी हो, जो भी आप सूचना आयोग में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं वो यहाँ अवश्य लिख देंगे, अपना हस्ताक्षर करेंगे, मोबाइल नंबर देंगे, स्थान अपने डिस्ट्रिक्ट का, जिला का, तहसील का यहाँ पता दे देंगे। अपना जिस भी तारीख को आपने आवेदन किया हो उस तारीख का नाम यहाँ तारीख अवश्य देंगे। अनुलग्नक में जो द्वितीय अपील हेतु आपने आवेदन जमा किया होगा उसका साक्ष्य अवश्य दे देंगे। रजिस्टर डाक से किया हो तो वो भी देंगे और शुल्क के लिए जो दस रुपया आपने दिया होगा उस शुल्क का भी प्रमाणित छाया प्रति देंगे। सभी कागजात को सेल्फ अटेस्टेड अवश्य कर देंगे। आशा है आप लोग अच्छी तरह समझ गए होंगे कि सूचना आयोग में भी हम लोग rti लगाकर अपने द्वितीय अपील या शिकायतवाद की सुनवाई शीघ्र कैसे करा सकते हैं। इसका भी प्रयोग हम सभी को अवश्य कर लेना चाहिए, जिससे द्वितीय अपील की सुनवाई शीघ्र हो सके और दोषी पर भी अवश्य कार्रवाई हो सके। जय हिंद।